UPTET सन 2017 में पूछे गए उर्दू के सवालों को आज हम लोग हल करेंगे, जिससे आप लोगों को ये आइडिया हो जाए कि UPTET में किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पेपर की क्वालिटी थोड़ी सी ख़राब है, आप लोग क्या कीजिए, वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए ताकि वीडियो आपको साफ़ और क्लियर दिखे। पहला सवाल यह है कि चार मिसरों की नज़म को क्या कहते हैं? तो जिस नज़म में चार मिसरे होते हैं ना, उसको रुबाई कहा जाता है। रुबा के माने होता है चार के, और रुबा से ही बना है लफ्ज़ रुबाई, यानी कि जिसमें चार मिसरे हों वो नज़म रुबाई कहलाती है। अगला सवाल ये कि इतनी बात तो हर शख्स जानता है कि इतनी बात तो हमारा हर एक सब्सक्राइबर जानता है कि ये जो कौल है मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। उर्दू के आगाज़ इर्तिक़ा से मुतल्लिक़ जो मुख्तलिफ़ नज़रियात हैं उससे रिलेटेड वीडियो अपलोड की गई है, आप लोग सर्च करके देख सकते हैं। यहाँ से एक या दो सवाल हर साल पूछा जाता है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इतनी बात तो हर शख्स जानता है कि हमारी उर्दू ज़बान ब्रज भाषा से निकली है। ये जुमला जो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। नसरुद्दीन हाशमी का नज़रिया क्या है उर्दू के आगाज़ इर्तिक़ा से मुतल्लिक़, आपको कमेंट करके बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नज़्म के लुग़वी मानी क्या हैं? तो नज़्म के लुग़वी माने हैं लड़ी में मोती पिरोना, यानी कि चौथा वाला ऑप्शन सही हो गया। हंसने वाले हंसते हैं और रोने वाले रोते हैं, तो इस जुमले में इसमें फ़ाइल बताना है। इसमें फ़ाइल यानी कि अंग्रेज़ी में इसे सब्जेक्ट कहते हैं और हिंदी में इसे कर्ता कहते हैं, यानी कि काम करने वाले को इसमें फ़ाइल कहते हैं। तो हंसने वाले रोने वाले, हंसने वाले हंसते हैं, रोने वाले रोते हैं। तो यहाँ पे हंसने वाले और रोने वाले ये दोनों जो लफ्ज़ होंगे वो आपके क्या हो जाएंगे, इसमें फ़ाइल हो जाएंगे, यानी कि तीसरा वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला सवाल यह है कि ज़बानों के किस ख़ानदान से उर्दू का ताल्लुक़ है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में चार ज़बानों के ख़ानदान हैं और जो हमारी उर्दू हिंदी वगैरह है इसका ताल्लुक़ भारोपीय भाषा के भाषा परिवार से है, जिसे आप हिंद यूरोपीय ख़ानदान कह सकते हैं। ठीक है, लगभग तिहत्तर परसेंट जो ज़बानें बोली जाती हैं वो भारोपीय ख़ानदान की ही हैं हिंदुस्तान में। ठीक है, तो उर्दू का ताल्लुक़ भी किससे है? हिंद यूरोपीय ख़ानदान से है। शेरुल अजम क्या है आपसे पूछा जा रहा है, तो ये फ़ारसी शायर की तारीख़ है। ठीक है, फ़ारसी शायरों की तारीख़ है शेरुल अजम। किसने लिखी थी? शिबली नोमानी ने लिखी थी। उर्दू शायरों की तारीख़ जो है वो आपको मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब आब हयात में मिलेगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। कलाम में किसी किसी बात का सबब वह बयान करना जो असल सबब न हो क्या कहलाता है। यानी कि किसी चीज़ की इल्लत वो बयान करना जो असल में इल्लत न हो और शायर अपनी तरफ से उसकी कोई इल्लत बयान कर दे। जैसे बहुत मशहूर शेर है, प्यासी जो थी सिपाही खुदा तीन रात की, साहिल से सर पटकती थी मौजें फुरात की। तो इस शेर में क्या है, सिनत हुस्न तालील है, जिसमें किसी बात का सबब वो बयान किया जाए जो असल सबब न हो, उसमें हुस्न तालील होती है। ठीक है, आती हैं उसको देखने मौजें कशा कशा, साहिल पे बाल खोले नहाती है चांदनी। इस शेर में भी आपका सेनत हुस्न तालील है। ठीक है, कुछ और सेनत हुस्न तालील के एग्जाम्पल मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, सजदे शुक्र में है शाख समरदार हर एक, देख कर बाग जहाँ में करम अज़्ज़वजल। तो इस शेर में शाखों का झुकना फितरी बात है, लेकिन शायर ने ये कह रहा है कि अज़्ज़वजल यानी कि अल्लाह पाक की करम को देख के वो अपने सर को सजदे में झुकाए हुए है। यानी कि जब शायर अपनी खुद की इल्लत बयान करे किसी शेर में फितरी इल्लत के बरखिलाफ़, तो वो होता है सेनत हुस्न तालील। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल ये रहा कि कलाम में किसी मशहूर वाक़या, मुकाम या रिवायत की तरफ इशारा किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे आप कहते हैं तलमी। तलमी जिसमें किसी पुराने किस्से तारीख़ी वाक़े का ज़िक्र हो। जैसे कि मैं आपको एक शेर सुना दूं, निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए थे, लेकिन बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। इसमें आदम का जिक्र है, तो इसलिए ये आपका सिनत तलमी हो गया। इसी तरह एक और शेर सुना दें कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी। इसमें भी हुस्न तालील है। ठीक है, हर संग में शरार है तेरे ज़हूर का, मूसा नहीं जो सैर करूं कोह तूर का। इस शेर में भी आपका सिनत तलमी है। ठीक है, सिनत तलमी की एक और मिसाल जो मैंने आपको नहीं बताई है, आपको याद हो तो कमेंट में बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगले सवाल में ये कहा जा रहा है कि वह फ़ेल जिसका काम करने वाला न हो उसे क्या कहते हैं? तो उसे फ़ेल मजहूल कहा जाता है। जैसे कि किताब पढ़ी गई, किसने पढ़ी नहीं पता है, तो वो फ़ेल मजहूल हो गया, ठीक है। वीडियो देखी गई, किसने देखी नहीं पता, तो वो फ़ेल जिसका काम करने वाला ना हो वो फ़ेल मजहूल होता है, ठीक है। फ़ेल लाजिम और फ़ेल मुतअद्दी से भी सवाल पूछा जाता है, तो वो फ़ेल जो सिर्फ फ़ाइल पर ही मुकम्मल हो जाए वो होता है आपका फ़ेल लाजिम, और फ़ेल मुतअद्दी वो फ़ेल होता है जिसमें फ़ाइल के साथ मफ़ूल की भी ज़रूरत पड़े। जैसे अली ने उर्दू पढ़ाई, ठीक है, तो यहाँ पे आपका अली सब्जेक्ट यानी कि फ़ेल है, अरे फ़ाइल है, और उर्दू मफ़ूल, तो मफ़ूल और फ़ाइल जब दोनों रहता है तो वो फ़ेल मुतअद्दी होता है। मैं कहूँ अली उर्दू अली अली ने पढ़ाया, तो अली ने क्या पढ़ा है ये नहीं पता है, तो इसमें मफ़ूल नहीं है, तो ये फ़ेल लाजिम हो गया। तो यहाँ से भी सवाल आपके आते हैं, देख लेंगे आप लोग। चलिए अगला सवाल यह है कि हम और तुम कल सुबह सैर को चलेंगे, तो इस जुमले में मुब्तदा क्या है? तो हम और तुम जो है ये इसमें मुब्तदा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे चार सेंटेंस हैं, चारों को पढ़िए फिर बताइए कौन सा सेंटेंस करेक्ट है। पहला है तुम जाओ बाज़ार से सब्ज़ी लाओ, दूसरा है जाओ तुम सब्ज़ी लाओ बाज़ार से, तीसरा है तुम बाज़ार से जाओ सब्ज़ी लाओ, चौथा है तुम सब्ज़ी लाओ बाज़ार से। अब बताओ कौन सा सही है? तो तुम जाओ बाज़ार से सब्ज़ी लाओ, ये जो सेंटेंस है ये बिल्कुल सही है, तो पहला वाला ऑप्शन सही हो गया। अगला सवाल कि किस सन में उर्दू सरकारी दफातर की ज़बान करार दी गई? तो 1832 में, ठीक है। उत्तर प्रदेश ने उर्दू को सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा कब दिया था? तो अट्ठारह सौ उन्नासी में। ये भी बात आपको याद रखना है। अगला सवाल ये रहा, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने गालिब पर कौन सी किताब लिखी? तो हाली ने तीन शख्सियात के ऊपर किताब लिखी। एक तो इन्होंने लिखी हयात सादी, जो कि शेख सादी की ज़िंदगी पर मबनी किताब थी। उसके बाद इन्होंने लिखी हयात जावेद। पूछा जाता है हयात जावेद किसकी सवान हयात है? तो हयात जावेद ये सर सैयद की सवान हयात है। गालिब ने सॉरी अल्ताफ़ हुसैन हाली ने किसकी ज़िंदगी पर लिखी थी? तो सर सैयद की। और गालिब पर जो किताब लिखी गई उसका नाम है यादगार गालिब, यानी कि आपका फोर्थ वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ठीक है ना। आगे बढ़ें अगले सवाल पे।
पेडागोजी के भी सवाल आते हैं यूपी टेट में, आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे एक पेडागोजी का सवाल है, कवायद की तदरीस के ज़रिए किस तालीमी अमल को फ़रोग़ देना मकसूद है। यानी कि जब आप ग्रामर की टीचिंग कराते हैं तो आप कौन सी एजुकेशनल प्रोसेस को डेवलप कराना आपका लक्ष्य होता है, मकसद होता है। चार ऑप्शन है। पहला है मजमून निगारी, दूसरा ऑप्शन है कि ज़बान के सरफ़ी और नहवी उमूर की बाकायदा तरबियत देना, तीसरा है बैतबाजी, चौथा ज़बान के इर्तिक़ा और आगाज़ से वाकफ़ियत बहम पहुँचाना। तो कवायद की तदरीस के ज़रिए हम ज़बान के सरफ़ी और नहवी उमूर की बाकायदा तरबियत देना चाहते हैं, यही हमारा मकसद होता है। तो यहाँ पे आपका सेकेंड वाला ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 75 में क्या कहा जा रहा है, तदरीसी अमल को मुअस्सिर और दिलचस्प बनाने के लिए कौन सा तरीका ज़्यादा मौज़ूँ है। यानी कि आप टीचिंग प्रोसेस को इफ़ेक्टिव और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं तो आप कौन सा मेथड अपनाएंगे। पहला है मौजू की मुनासिबत से तदरीसी सामान की फ़राहमी, यानी कि जो टॉपिक है उससे रिलेवेंस कोई भी टीएलएम बच्चों को दस्तयाब करा दीजिए। मौजू का तारुफ़, मुश्किल माने की तरफ तवज्जो मबज़ूल करना, गैर अहम और गैर अहम बातों में तमीज़ न करना। तो टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए क्या है, आप टॉपिक की हिसाब से, टॉपिक की मुना-, मुनासिबत से आप टीएलएम बच्चों को दीजिए, तो इस तरह से आपका जो टीचिंग है वो इफ़ेक्टिव और इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो इसलिए पहला वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है। बादल गरजता रहा और बिजली चमकती रही, तो ये आपको बताना है कौन सा है, तो ये आपका माजी इस्तिमरारी है, यानी कि कंटिन्यूअस है। गुबार खातिर क्या है, तो गुबार खातिर ये ख़ुतूत का मजमुआ है। किसके ख़ुतूत का मजमुआ है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के। पूछा जाता है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कौन से ख़ुतूत के मजमुए को जेल में लिखा था, तो गुबार खातिर को। ये किसके लिए लिखा था? तो अपने दोस्त हबीबुर रहमान शेरवानी के लिए इन्होंने ख़ुतूत लिखे थे। ठीक है, हबीबुर रहमान शेरवानी के लिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने गुबार खातिर के ख़ुतूत लिखे थे। अगला सवाल कि खामोश मुताले का अहम मकसद क्या है? जो साइलेंट रीडिंग है, जो आपका मौन पठन है, उसका मकसद क्या है? तो इबारत की तफ़हीम है। अगला सवाल कि ज़बान सीखने में कौन सा उनसुर फ़आल किरदार अदा करता है? लैंग्वेज लर्निंग में कौन सा जो फैक्टर है वो इम्पोर्टेंट है? विरासत और समाजी माहौल यानी कि वंशानुक्रम और वातावरण, या फिर निसाबी किताब यानी कि पाठ्य पुस्तक, ज़बान के मुसल्लमा उसूल ज़वाबित यानी कि जो भाषा के जो ग्रामर के जो रूल्स और जो आपके प्रिंसिपल्स हैं वो, या फिर लुग़त यानी कि डिक्शनरी। तो ज़बान सीखने में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो क्या है? वंशानुक्रम और वातावरण यानी कि हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला सवाल की आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है, क्या किसी का फिर किसी को इम्तिहान मकसूद है? ये आपका एक शेर है, इसमें कौन सी सनत है? तो जैसा कि आप शेर देख के समझ गए होंगे कि इसमें हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, यानी कि पुराना वाक़या है और जिसमें किसी किस्से, तारीख़ी रिवायत या फिर किसी नबी वली वगैरह का ज़िक्र होता है जो पिछले ज़माने में गुज़रे हैं, तो वहाँ पे सनत तलमी होता है। तो इसलिए यहाँ पे आपका चौथा वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अफसाना लाजवंती के तख्लीक कार का नाम क्या है? तो अफसाना लाजवंती के तख्लीक कार हैं राजेंद्र सिंह बेदी। सभी ऑप्शन डिस्कस कर लें। मंटू का अफसाना है ठंडा गोश्त, टोबा टेक सिंह, नया कानून। इसमें चुगताई का है ज़िद्दी, टेढ़ी लकीर। कृष्णचंद्र का क्या है आप कमेंट करके बताएं। बेदी का गरम कोट वगैरह है, ठीक है, लाजवंती है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ज़मानी एतबार से सही की निशानदही कीजिए। तो देखिए सबसे पहले अगर इन पहले वाले ऑप्शन को देखते हैं, यहाँ पे सब जितना भी पहला वाला ज़ुमरा है उसको देखते हैं, तो अगर आप देखेंगे तो वली इनमें सबसे पहले पैदा हुए वली दकनी, फिर मीर, उसके बाद गालिब और सबसे बाद में इकबाल का नाम आता है। तो इसलिए आपका तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो ज़मानी एतबार से सही है। अब देखिए यहाँ पे कुछ सवाल जो हैं वो पैसेज के भी हैं, लेकिन उससे पहले एक और सवाल है, इंद्र सभा का ताल्लुक अदब की किस सिन्फ से है? तो इंद्र सभा जो है ये ड्रामा है। किसका ड्रामा है? अमानत लखनवी का है, ठीक है, अमानत लखनवी का ड्रामा है इंद्र सभा। यहाँ पे एक पैसेज है, पैसेज से रिलेटेड सवाल जो हैं चौरासी से सत्तासी, इनको आपको हल करना है। यानी कि आपको UPTET में एक पैसेज भी मिलता है जो कि आपका चार से पाँच नंबर का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पैसेज पहले नहीं पढ़ेंगे, पहले सीधे सवाल पे जाएंगे और पैसेज की मदद से, ठीक है, सवाल को हल कर लेंगे, ठीक है। देखिए जब आप बड़े पैसेज को देखते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, पहले पैसेज पढ़ लेना चाहिए और पैसेज से कुछ वर्ड को आपको जहन में बैठा लेना चाहिए और फिर पैसेज में उसी वर्ड को ढूंढ के आपको उसके आगे पीछे के सेंटेंस पढ़ के आंसर को पा लेना चाहिए। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि बौद्ध मत और जैन मत।
हिंदुस्तान की तहज़ीबी ज़िंदगी में क्या थी, क्या अनोखी चीज़ थी, एक अलग तारीख़ी वाक़या थी, तहज़ीब का तसलसल था या फिर नई कदरें थीं। तो यहाँ पे अगर आप पैसेज देखेंगे तो यहाँ पे आपको तहज़ीबी ज़िंदगी देखना होगा कहाँ पे है। तो यहाँ पे तहज़ीबी ज़िंदगी दिख गया। अब इसके बाद के आप पढ़ते रहिए सेंटेंस, तो यहाँ पे आपको दिखेगा यह तहज़ीब का सिलसिला था। यानी कि यहाँ पे जो पहला वाला क्वेश्चन है उसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, तीसरा वाला ऑप्शन तहज़ीब का सिलसिला हो जाएगा। कुछ और सवाल हैं जिन्हें हम जल्दी से हल कर लेते हैं बिना पैसेज देखे, ताकि आपका वक्त बच जाए। कहा जा रहा है कि ब्राह्मणी निज़ाम की रस्म परस्ती और सख्त गिरी से हिंदुस्तानी समाज में किस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई। तो यहाँ पे जो आपका सही जवाब होगा वो चौथा वाला ऑप्शन अवामी और समाजी इनकलाब, इसकी ज़रूरत हुई थी। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, बौद्ध मत ने हिंदुस्तानी ज़िंदगी में क्या असरात मुरत्तब किए। तो पैसेज के मुताबिक यहाँ पे जो सही जवाब होगा वो होगा मुरव्वजा इक़्तिदार और रिवायात को नए पहलू और नए रंग आहंग से आशना कराया। तो यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, जिसमें ये कहा जा रहा है कि हक की जुस्तजू और इंसानी मुसर्रत की तलाश में कौन से दो निज़ाम एक हो गए। तो यहाँ पे ब्राह्मणी निज़ाम और बौद्ध मज़हब ये दोनों एक हो गए हक की जुस्तजू और इंसानी मुसर्रत की तलाश में। ठीक है, पैसेज पे बेस्ड ये सवालात थे। अब आते हैं अगले सवाल पे, फोर्ट विलियम कॉलेज किस शहर में कायम हुआ। तो आपको मैंने कई बार बताया, कलकत्ता में सन 1800 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली के हुक्म में कायम हुआ। इसके कुछ अहम जो कलमकार थे उसमें मीर अमन और उसके अलावा आपके काजिम अली जवां, मीर शेर अली अफसोस, निहाल चंद लाहौरी और मीर बहादुर अली हुसैनी थे। अगला सवाल यह कि कुछ तो है जिसकी पर पर्दादारी है, इस जुमले में कुछ जो है वो क्या है। तो यहाँ पे कुछ जो है वो ज़मीर इशारा है। ठीक है, दूसरा वाला ऑप्शन सही है। पहले तरक्की पसंद तहरीक की कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की थी। तो पहली तरक्की पसंद तहरीक की कॉन्फ्रेंस की सदारत लखनऊ में हुई थी। ठीक है, इसकी सदारत जो की थी प्रेमचंद ने की थी, कब, 1936 में। ठीक है, तो ये सन 2017 का क्वेश्चन पेपर था, यूपी टेट फर्स्ट। ठीक है, तो हमने सॉल्व करा दिया ताकि आप लोग को अंदाज़ा हो जाए किस लेवल का क्वेश्चन पेपर आता है। ठीक है, हमारी जो मैराथन क्लास है वो आज रात को आएगी, आप लोग तैयार रहिएगा, जिसमें हम अच्छे से सवालात को हल करेंगे।